शिवहर सांसद रमादेवी आज गांधी जैन्ती और लाल बहादूर शास्त्रे जी के जनम दिन के मौके पर शिवहर के गांधी प्रतीमा के सामने धरने पर बैठ गई अपने समर्थकों के साथ रमादेवी बिहार सरकार पर अपराद पर लगाम लगाने में विफलता का आरोप लगाया है रमादेवी ने इस दोरान ना सिर्फ मुख्यमंत्री नितीज कुमार पर निशाना साधा बलकि एक विवादित बयान भी दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि PFI को लेकर जहां भी जाँच एजनसी की कारवाई हुई है वहाँ देखने को मिला है कि एक ही वर्क के लोग देश को बरबात करने की साजिस में जुटे हुए है